नमस्कार दोस्तों, चलिए करते हैं laurus labs share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं laurus labs share में एक धमाकेदार तेजी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के बारे में, तो यहाँ पर 481.55 रुपीस का लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल। यहाँ पर दोस्तों ये लेवल पहले तो इस शेयर के लिए एक अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा था, पर दोस्तों उसके बाद अभी ये शेयर इस लेवल के नीचे आ गया। तो यहाँ पर आप देखो मल्टी टाइम इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया है। तो यहाँ पर 481.55 का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है laurus labs में। दोस्तों अगर हम बात करते हैं महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल की, तो यहाँ पर 458 रुपीस का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल। अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो उसके बाद जो दूसरा सपोर्ट है वो है 439 रुपीस का लेवल। दोस्तों ये लेवल तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर पहले जब इस शेयर में हमें एक भयंकर गिरावट देखने को मिली थी तब इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था और उसके बाद एक अच्छी तेज़ी दिखाई थी, और तेज़ी के बाद जब गिरावट आई वापस तो वापस इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। और दोस्तों यही लेवल इस शेयर का 52 वीक लो प्राइस भी है। तो अगर ये शेयर 439 के सपोर्ट को तोड़ के नीचे चला जाता है तो इस शेयर में हमें एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं MACD और RSI दोनों को अप्लाई करूंगा। जब तक मैं ये इंडिकेटर्स अप्लाई कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इस शेयर में जो MACD indicator है वो अभी हमें बुलिश होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर MACD में हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है। ये एक बहुत अच्छी बात है दोस्तों। RSI अभी भी 50 के नीचे है, पर RSI में रिकवरी आई है। तो यहाँ पर दोनों टेक्निकल इंडिकेटर धीरे धीरे करके बुलिश होते जा रहे हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर अपना 481 का रेजिस्टेंस ब्रेक करता है उसके बाद आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों एक बार ये शेयर 481 का रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है और हमारे टारगेट्स रहेंगे 531 रुपीज़ का पहला टारगेट, 560 का दूसरा टारगेट और 600 रुपीज़ का थर्ड टारगेट। अभी दोस्तों आप देखो पहले भी जब इस शेयर ने इस लेवल को ब्रेक किया, उसके बाद इस शेयर में हमेशा एक अच्छी तेज़ी आई है। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले इस शेयर ने इधर ब्रेक किया और उसके बाद इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आई। वापस से इस शेयर ने इस रेजिस्टेंस को इस जोन में ब्रेक किया और वापस एक अच्छी तेज़ी आई। तो दोस्तों आप इस शेयर में तभी निवेश करें जब ये शेयर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है। और दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता और अगर अपना सपोर्ट तोड़ देता है 439 का लेवल, तो उस केस में इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।